Hello friends, welcome to my YouTube channel cook food Sarojtrivedi. आज हम बनाएंगे रसमलाई केक। फ्रेंड्स, ये ऑलरेडी मैंने अपलोड किया है मेरे चैनल पे, वहीं से मैंने स्टेटस लगाया था तो मुझे ऑर्डर मिला है ढाई सौ ग्राम का। तो यहाँ पे मैं प्रीमिक्स रेडी कर ली हूँ, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा ले रही हूँ क्योंकि मुझे भी टेस्ट करना था। टेस्ट मतलब खाना ही था। तो मैं ले यहाँ पे ढाई सौ ग्राम के हिसाब से बताऊँगी। तो साठ एम एल कप से सेवेंटी फाइव ग्राम हमें लेना है प्रीमिक्स। इसमें हम लेंगे थर्टी एम एल कप से पानी, छोटा चम्मच वेजिटेबल ऑयल और रसमलाई एसेंस डाल लेना है। आपके पास ना हो तो वेनिला ले सकते हैं। अच्छे से हमें पाँच इंच के केक टिन में मैंने बटर लगा दिया है और प्रीहीट ओटीजी में मैंने ले लिया, बेक होने रख दिया था। तो प्रीहीट होने के टाइम में ओटीजी को दो रॉड ऑन रखी थी और उसके बाद एक रॉड ऑन रख के मैंने ले लिया है वन सेवेंटी टेम्परेचर और 20 मिनट के लिए बेक कर दिया। और मैं व्हिप क्रीम ले रही हूँ सिक्सटी एम एल कप से व्हिप क्रीम ले रही हूँ, वो परफेक्ट मेजरमेंट है और उसे अच्छे से व्हिप कर देना है। पहले तीन की स्पीड में, उसके बाद हम ले लेंगे सेवन की स्पीड में। तो तीन की स्पीड में लेंगे, उसके बाद क्रीम को अच्छे से मिक्स करने के बाद सेवन की स्पीड बढ़ाएंगे तो इक्वल हमारी हो जाएगी कि व्हिप क्रीम रेडी। उसे ठंडा होने छोड़ देना है और ये मेरा केक भी यहाँ पे ठंडा होके आ गया है। तो रूम टेम्परेचर आने के बाद मैंने ठंडा कर लिया था, डोम से हटा दी, जो मैंने ज़्यादा बैटर लिया था वो उसमें मैनेज हो जाएगा। तो यहाँ पे दो लेयर का कटे काट लेंगे और आ, मैंने आ, अच्छे से काट लिया। आप धागे से भी काट सकते हैं। ऊपर की लेयर मैंने केक बोर्ड के ऊपर व्हिप क्रीम स्प्रेड कर ली, उसके ऊपर मैंने रख दिया जिससे हमारा केक फिसलेगा नहीं। और सोक करेंगे हमें रसमलाई से। तो फ्रेंड्स, बैटर में येलो जेल कलर डाल सकते हैं, रसमलाई फ्लेवर है, पर यहाँ पे रसमलाई से सोक करेंगे तो बैटर में कल, बेस में कलर आ ही जाएगा। व्हिप क्रीम हम स्प्रेड कर लेंगे और एक एक ही लेयर में सब आएगा रसमलाई क्रस्ट और ये पीसेस, तो अच्छे से हमें अंदर भरना है। तो व्हिप क्रीम मैंने ले लिया, उसके ऊपर रसमलाई के पीसेस और क्रीम क्रीम से कोट कर लिया है और ऊपर मैं क्रश डालूंगी। तो यहाँ पे अच्छे से क्रश भी भर के डालना है। तो ये उसे स्प्रेड कर लूँगी, जो ऊपर की लेयर में भी क्रश का टेस्ट आ जाएगा, इसलिए ऊपर ले रही हूँ, नहीं तो व्हिप क्रीम के ऊपर क्रश डालती हूँ, उसके ऊपर ही पीसेस डालती हूँ। तो ऊपर का लेयर देखो मैंने बटर पेपर निकाल दिया है, अंदर से भी मैंने हल्का सोक किया है और ऊपर से भी सोक करूँगी रसमलाई से। तो अच्छे से सोक होने के बाद क्रीम कोटिंग कर लेंगे। तो क्रीम कोटिंग हल्का सा क्रीम को कर लेना है और क्रीम में क्रीम में कोट कर लेना है। तो यहाँ पे क्रम जो है सारे क्रीम में कोट हो जाएंगे और ठंडा होने छोड़ देना है। तो हमारा केक जो हो ना लॉक हो जाएगा और आइसिंग में हमें दिक्कत नहीं आएगी। इसलिए हम क्रोम कोटिंग ज़रूरी बताते बोलते हैं कि क्रोम कोट करेंगे तो आइसिंग हमारी प्रॉपर फिनिशिंग के साथ होगी। और ये ये यहाँ पे फिनिशिंग की ज़रूरत नहीं, लेकिन अच्छे से हमें स्प्रेड कर लेना है केक को। और ये ठंडा होने छोड़ दिया था। तो यहाँ पे मैं पाइपिंग बैग में येलो जेल कलर डाल दिया था और अच्छे से स्प्रेड कर लिया, ठंडा होने छोड़ दिया। तब तक हमारा केक मैंने देखो ये एक घंटे में रेडी किया था, तो मैंने डायरेक्ट फ्रीज़र में डाल दिया था जल्दी सेट हो जाए। तो मैंने अंदर से निकाल लिया, देखो क्रीम कितनी मस्त स्मूथ सी बनी है। तो यहाँ पे मैं केक को वेट करने के बाद ले रही हूँ, तो क्योंकि उसके हिसाब से हम क्रीम यूज़ करेंगे जिससे हमारा केक का वेट में बैलेंस रहेगा, क्योंकि हमें ये ऑर्डर से देना है। ढाई सौ ग्राम का ऑर्डर है, लेकिन मैंने पहले बोल दिया था कि ढाई सौ से थोड़ा ज़्यादा रहेगा, तो मैं इसके हिसाब से क्रीम ले रही हूँ और अच्छे से मैंने फिनिशिंग दे दिया। लास्ट में प्लेनेट नाइफ मैंने हल्का सा पानी में गीला करके ऊपर घुमा लिया जिससे फिनिशिंग प्रॉपर आ जाए। और मैं ये ले रही हूँ जेल, हम येलो जेल कलर का की क्रीम रेडी की थी वही। तो देखो दो बूंद में ही हमारा कितना अच्छा येलो कलर आ गया है। तो यहाँ पे ये मैं ले रही हूँ ऊपर डिजाइन और बीच में मैं स्टार्ट ही नहीं करने वाली थी, लेकिन एक जगह खाली देखी तो वहीं पे भी हो गया। तो यहाँ पे नीचे पल वाला बॉर्डर रेडी कर, कर रही हूँ। पल वाला बॉर्डर में आ, सिंपल पाइपिंग बैग में हल्का सा हॉल आगे मेहंदी का कौन होता है उससे थोड़ा सा ज़्यादा और आ, प्रेस करके डॉट करती हूँ, उसे आगे छोड़ के वापस डॉट करती हूँ। ऐसे ही पल वाला बैटर रेडी कर लिया और ऊपर भी मैं रेडी कर लूँगी। अंदर जो पाइप पाइपिंग बैग में ही मैं जो ऊपर स्टार वाली नोजल थी उससे ही मैं भर दिया था और रसमलाई ऊपर रख दी, सिल्वर स्प्रे कर लेंगे और रसमलाई मैंने आधी ऊपर रख दी जिससे हमारा रसमलाई केक लगेगा। तो यहाँ पे शुगर स्प्रिंकल कर लेंगे, गोल्डन छोटे कर लिए, उसके ऊपर मैंने ये बड़े वाले रख दिए जिससे हमारा डिजाइन दिखेगा। और नीचे भी मैं आ, हल्का सा स्प्रे करके लिख दूँगी नाम। तो गनाश से मैंने नाम लिख दिया और ऊपर मैं लगा दूँगी बर्थडे का टेक। तो ये केक हमारा बनके रेडी हो गया था। वह ये दोपहर में उसका ऑर्डर आया था, उनको शाम को छः बजे चाहिए था, लेकिन मैंने बोल दिया था पहले। तो ये देखो तीन सौ ग्राम हो गया रेडी। तो नौ बजे तक चाहिए था, मैंने आठ बजे डिलीवरी कर दी। तो thank you for watching and subscribe my channel.